भारत में बाघों के संरक्षण के लिए चलाए जा रहे प्रोजेक्ट Tiger के 50 वर्ष पूरे हो चुके हैं और इसी अवसर पर एनटीसीए यानी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ने एक रिपोर्ट जारी की है और उस रिपोर्ट का टाइटल था द स्टेटस ऑफ टाइगर्स 2022, जिसके माध्यम से हम जानेंगे कि वर्तमान में भारत में कितने टाइगर्स हैं। साथ ही साथ हम ये जानेंगे कि भारत के किन राज्यों में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं और भारत के अलावा ऐसे दुनिया के कौन से देश हैं जहाँ पे पर्याप्त मात्रा में टाइगर्स पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रोजेक्ट Tiger इंडिया में कब चलाया गया था। तो प्रोजेक्ट Tiger की शुरुआत हो गई थी फर्स्ट अप्रैल 1973 को और उस समय आप देखें तो भारत में मात्र 268 टाइगर्स ही बचे हुए थे। लेकिन उसके पहले यदि आप देखें तो 1900 में लगभग भारत में 40,000 से ज़्यादा बाघ हुआ करते थे। लेकिन यदि आप बाद में देखें तो अवैध शिकार और राजा महाराजाओं के शौक के कारण बहुत से टाइगर्स की संख्या घटती गई। साथ ही साथ आप देखें डिफॉरेस्टेशन का रेट भी बहुत ज़्यादा हुआ, जिसके चक्कर में जो फॉरेस्टेड एरिया है वो काफ़ी कम होता गया। परिणाम स्वरूप टाइगर्स की संख्या बहुत ज़्यादा कम हो गई और इतनी ज़्यादा कम हो गई कि आप समझिए 1973 में मात्र 268 बाघ ही बचे। और इसी समय उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने इनके संरक्षण के लिए एक अभियान चलाया, उसी का नाम है प्रोजेक्ट Tiger. और उसी वर्ष रॉयल बंगाल Tiger को भारत का नेशनल एनिमल भी बना दिया गया। नहीं तो इसके पहले एशियाटिक लायन ही इंडिया का नेशनल एनिमल हुआ करता था। लेकिन आप समझिए जब प्रोजेक्ट Tiger चलाया गया तो उसके बाद बाघों की संख्या में कुछ सुधार हुआ। तो 1980 में भारत में लगभग 2500 से ज़्यादा बाघ हो गए। लेकिन बाद में आप देखें तो 2006 में अगेन इनकी संख्या घट जाती है और ये होती है मात्र 1411। फिर 2006 के बाद से यदि आप देखें तो लगातार भारत में बाघों की संख्या बढ़ती गई है। तो 2010 में आप देखें 1706 बाघ हो जाते हैं। 2014 में आप देखें तो 2226 बाघ हो जाते हैं। 2018 में आप देखें तो 2967 बाघ हो जाते हैं। और अभी जो रिपोर्ट आई है 2022 की, उसमें भारत में बाघों की संख्या हो चुकी है 3167। यानी आप कह सकते हैं कि पिछले चार सालों में लगभग 200 से ज़्यादा बाघों की संख्या बढ़ गई है। अब हम बात करते हैं कि क्या भारत के सभी राज्यों में बाघों की संख्या बढ़ी है, तो ऐसा नहीं है। इस मैप में आप देखें जो भी आपको रेड कलर से देखने को मिलेगा ये Tiger की प्रेजेंस को दिखाता है कि किन एरिया में टाइगर्स पाए जाते हैं। तो इनमें से कुछ एरिया में टाइगर्स की संख्या बढ़ी है और कुछ में घटी है। तो आप यहाँ पर देखें शिवालिक और गंगा प्लेन वाला एरिया, तो इस वाले एरिया में बाघों की संख्या सबसे ज़्यादा बढ़ी है। इसके अलावा जो ये सेंट्रल हाईलैंड्स और ईस्टर्न घाट्स वाला एरिया है, यहाँ पास भी बाघों की संख्या पर्याप्त मात्रा में बढ़ी है। साथ ही साथ जो ये सुंदरबन वाला एरिया है, यहाँ पास भी बाघों की संख्या बढ़ी है। लेकिन आप देखें जो ये वेस्टर्न घाट वाला एरिया है, और जो यहाँ पास नॉर्थ ईस्ट की हिल्स और ब्रह्मपुत्रा प्लेन है, इन दोनों एरियाज में बाघों की संख्या घटी है। अब आप यहाँ पास देख सकते हैं कितनी इनकी संख्या घटी हुई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ये शिवालिक वाले एरिया की। तो यहाँ पास आप देखें 2018 में 646 बाघ हुआ करते थे और अभी यहाँ पास लगभग 804 बाघ हो चुके हैं। इस से हम बात करें सेंट्रल हाईलैंड्स और ईस्टर्न घाट्स की, तो यहाँ पास 2018 में 1033 बाघ हुआ करते थे और अभी फिलहाल यहाँ पास ग्यारह सौ इकसठ बाघ हो चुके हैं। फिर यदि हम बात करें वेस्टर्न घाट की, तो आप देखिए इस वाले एरिया में बाघों की संख्या घटी है। तो 2018 में यहाँ 981 बाघ हुआ करते थे और आज की डेट में यहाँ पास 824 बाघ ही बचे हुए हैं। इसी तरीके से जो ये नॉर्थ ईस्ट और ब्रह्मपुत्र वाला प्लेन है, यहाँ पास भी बाघों की संख्या घटी है। तो आप देखिए 2018 में यहाँ पास 219 बाघ हुआ करते थे और अब एक सौ चौरानबे बाघ ही बचे हुए हैं। और यदि हम बात करें सुंदरबन प्लेन्स की, तो इस वाले एरिया में बाघों की संख्या बढ़ी है। तो आप देखें 2018 में यहाँ पास 88 बाघ हुआ करते थे और अब यहाँ पास 100 बाघ हो चुके हैं। अब हम बात करते हैं कि भारत के किन राज्यों में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में। यहाँ पास कुल बाघों की संख्या है 526 और यही कारण भी है कि हम मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहते हैं। और आप समझिए दुनिया भर के 75% बाघ भी अकेले भारत में ही पाए जाते हैं। और भारत के अलावा भी कई ऐसे देश हैं जहाँ पास पर्याप्त मात्रा में टाइगर्स पाए जाते हैं। तो उन देशों में आप समझिए रूस है, इंडोनेशिया है, नेपाल है, थाईलैंड है, मलेशिया है, बांग्लादेश है, भूटान है, चीन है और म्यांमार है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं कि जब प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया था 1973 में, तो उस समय भारत में मात्र 9 टाइगर रिजर्व ही हुआ करते थे। लेकिन आज की डेट में आप समझिए लगभग 53 टाइगर रिजर्व हो चुके हैं और इन टाइगर रिजर्व की संख्या बढ़ने के कारण ही भारत में लगातार टाइगर्स की संख्या बढ़ती जा रही है।